नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम HPGK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे और डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले एग्जाम्स में हेल्प मिल सके, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। आपने देखा होगा कि HAS में बहुत सारे क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड जो थे वो लिंक कर कर पूछे गए थे। होपफुली नायब तहसीलदार, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और हाई कोर्ट जितने भी आपके आने वाले एग्जाम हैं उनमें भी आपको ऐसी ही हेल्प मिलेगी। 126 क्वेश्चन से अभी हम स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं which was the second oldest princely state of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश का सेकंड ओल्डेस्ट प्रिंसली स्टेट जो है वो कौन सा है, दूसरे नंबर का प्राचीनतम राजसी राज्य बताना है। तो पहले नंबर का था त्रिगर, पहले नंबर का था त्रिगर्ता कांगड़ा यानी कि, और दूसरे नंबर का था कुल्लूता। ऑप्शन बी कुल्लूता यानी कि कुल्लू जो है वो सही आंसर होगा। अगर आप कुल्लू रियासत की बात करेंगे, कुल्लू रियासत के बारे में आपने क्या ध्यान रखना है कि इस रियासत की स्थापना किसने की थी, तो कुल्लू रियासत की स्थापना जो है वो राजा विहंग मणिपाल के द्वारा की गई थी। कुल्लू के बारे में आपने एक और बात ध्यान रखनी है कि कुल्लू का वर्णन जो है वो कल्हण की राजतरंगिनी किताब में देखने को मिलता है। तो ध्यान रखना है कि राजतरंगिनी ग्रंथ कल्हण के द्वारा लिखा गया है और यहाँ पर जो है इसका वर्णन देखने को मिलता है। आपने ये भी ध्यान रखना है कि कुल्लू जो है ये रामायण, विष्णु पुराण, महाभारत, मार्कंडेय पुराण, इन सभी में जो है वो कुल्लू का वर्णन देखने को मिलता है। ये आपको पता होना चाहिए। कुल्लू जो रियासत थी, आप कह लीजिए कुल्लू रियासत जो थी, इसकी पहली राजधानी जो था वो कहाँ पर थी, जगत सुख में जो था वो इसकी पहली राजधानी हुआ करती थी। ये आप ध्यान रखिए यहाँ से। और कुल्लू में आपको पता है अभी दशहरा जो था वो समाप्त हुआ, तो दशहरा जो है मेला कुल्लू के ढालपुर मैदान में जो है वो लगता है। और दशहरे के बारे में बाकी सारी अपडेट हम आपको टाइम टू टाइम दे चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 127 क्वेश्चन बोलते हैं who was the ruler of Chamba when Muhammad Ghori attacked India in 1191 and 1193। तो बोलते हैं जब ग्यारह सौ इक्यानवे ग्यारह सौ तिरानवे में मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किया था तो उस टाइम चंबा का शासक कौन था। तो चंबा का शासक जब आपसे पूछा गया है तो उस दौरान चंबा का शासक था राजा विजयवर्मन। ऑप्शन सी सही आंसर है। देखो राजा विजयवर्मन उस टाइम चंबा का शासक था जब ग्यारह सौ इक्यानवे ग्यारह सौ तिरानवे में जो था मोहम्मद गौरी के द्वारा भारत पर आक्रमण किया गया था। ये ध्यान रखना है कि राजा विजयवर्मन जो थे, राजा विजयवर्मन ने जो था इस आक्रमण का फ़ायदा भी उठाया था। इस आक्रमण का फ़ायदा कैसे उठाया गया था, चंबा के राजा विजयवर्मन के द्वारा जो था वो इस आक्रमण का फ़ायदा इस तरह से उठाया गया कि इन्होंने उस टाइम जो था वो कश्मीर और कुछ लद्दाख के क्षेत्रों पर जो था वो अपना कब्जा कर लिया था। यह आपने ध्यान रखना है। चंबा की जो वंशावली है उसको देखा जाए तो इस राजा को जो है चंबा के राजा विजयवर्मन को बड़ा ही वीर योद्धा जो है वो बताया गया है और ये प्रजा का भी जो है वो काफ़ी लोकप्रिय जो है वो बताया गया है। तो बस यहाँ से विजयपाल के बारे में आप इतना ही याद याद रखिए, इतना ही ध्यान रखिए। बाकी अभी जो है वो इलेक्शन का टाइम है तो आपने ध्यान रखना है कि चंबा से पाँच विधानसभा की सीट्स जो हैं वो आती हैं, ये भी ध्यान रखना है। ये सब हो गया इंपॉर्टेंट, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा ही है। अगला क्वेश्चन देखिए 128 बोलते हैं Ptolemy a Greek historian called Trigarta as. तो बोलते हैं टॉलमी, टॉलमी एक यूनानी इतिहासकार था, इसने त्रिगर्त को किस नाम से जाना था। देखो टॉलमी एक ग्रीक इतिहासकार था, इसने त्रिगर्त यानी कि कांगड़ा को जो था वो किस नाम से जाना था? तो इसने जाना था ऑप्शन डी कालिंदरीन के नाम से। तो कालिंदरीन के नाम से इसने जाना था, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बना, इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना भी है। देखो त्रिगर्त की बात की जाए तो त्रिगर्त का वर्णन जो है वो महाभारत, पुराण, राजतरंगिनी यहाँ सभी में जो है वो देखने को मिलता है। पाणिनि का जो ग्रंथ था अष्टाध्यायी जिसका नाम है, उसमें भी जो है वो त्रिगर्त को आयुध जीवी संघ कहा गया है। ध्यान रखना है त्रिगर्त को आयुध जीवी संघ जो है वो कहा गया है। आपने ध्यान रखना है कि महाभारत का जो युद्ध हुआ था, महाभारत के युद्ध में जो था वो जो त्रिगर्त के शासक थे जिनका नाम था सुशर्मा, सुशर्मा चंद ने जो था वो कौरवों का साथ जो था वो दिया था। ये भी क्वेश्चन पूछा गया, तो ये ध्यान रखिए कि इन्होंने कौरवों का साथ दिया था। जब हेंद सांग एक चीनी यात्री था, हेंद सांग ने कांगड़ा विजिट किया था, तो उस टाइम कांगड़ा के राजा राजा उतीतो हुआ करते थे। तो राजा उतीतो का नाम आपने ध्यान रखना है। ये कांगड़ा में जो था वो मेहमान बनकर जो था वो कांगड़ा आए थे, ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक बार तो उतीतो के द्वारा 635 ईस्वी में विजिट किया गया था और दूसरी बार 643 ईस्वी में भी जो था वो विजिट किया गया था। ये भी आप ध्यान रख लीजिए। तो ये सारे क्वेश्चंस हो गए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको ध्यान रखिए। अब देखो H P S S C G K का लेवल टफ कर रहा है, तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखने पड़ेंगे और रिवाइज करते रहेंगे तो डेफिनेटली ध्यान रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, बोलते हैं in which year Lord Mayo viceroy of India visited Mandi princely state. तो बोलते हैं कि लॉर्ड मेयो जो वाइसराय थे इंडिया के, उन्होंने जो था वो कब विजिट किया था Mandi princely state. Lord Mayo ने 1871, 1871 में जो था वो क्या किया था, मंडी प्रिंसली स्टेट विजिट किया था। आपने यहाँ से क्या ध्यान रखना है कि लॉर्ड मेयो की जब बात हो रही है तो लॉर्ड मेयो ने जो था वो जनगणना स्टार्ट करवा दी थी, मतलब पूरी नहीं हो पाई थी वो, परंतु इसने जनगणना स्टार्ट करवा दी थी। पूरी जनगणना तो जो था वो बाद में चलकर हुई थी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के दौरान, परंतु ये भी आप लॉर्ड मेयो के बारे में ध्यान रखें कि ये कॉन्सेप्ट इसने स्टार्ट कर दिया था। और मंडी जो रियासत है, मंडी रियासत जो है वो कहाँ से अलग हुई है, ये सुकेत रियासत से जो है वो अलग होकर रियासत बनी है, ये ध्यान रखिए। आपने क्या ध्यान रखना है, आपने ये भी ध्यान रखना है कि हेनरी डेविस के द्वारा मंडी की यात्रा कब की गई थी। तो हेनरी डेविस ने 1874 में जो था वो मंडी की यात्रा की थी। 1874 ध्यान रखिए कि हेनरी डेविस ने मंडी की यात्रा की थी। आपने ध्यान रखना है इसके अलावा कि उस टाइम मंडी के राजा कौन थे। जब लॉर्ड मेयो जो था वो मंडी आए थे, तो मंडी जब आए थे तो राजा विजय सेन जो था वो मंडी के शासक थे, ये ध्यान रखिए। हेनरी डेविस जब मंडी आए थे तो उस दौरान भी राजा विजय चंद ही, विजय सेन ही जो था वो यहाँ के राजा थे। राजा विजय सेन के बारे में अगर आपको ध्यान हो तो राजा विजय सेन ने जो था वो क्या विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज का निर्माण भी करवाया था। तो ये 1877 में इनके द्वारा निर्माण करवाया गया था, विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज का निर्माण, ये ज़रूर ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है।
मिस्टर जो क्लार्क थे, मिस्टर क्लार्क की अध्यक्षता में या मिस्टर क्लार्क की देखरेख में जो था वो राजा मंडी के राजा विजय सेन की शिक्षा जो था वो पूरी हुई थी। इनकी शिक्षा का जिम्मा जो था वो मिस्टर क्लार्क को सौंपा गया था। तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मिस्टर क्लार्क का आपने ध्यान रखना है, इनका नाम भी। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who founded Keonthal princely state in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में क्योंथल राजसी राज्य की स्थापना किसने की थी? तो क्योंथल राजसी राज्य की बात करें कि इसकी स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी? इस राजसी राज्य की स्थापना राजा गिरिसेन के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर है। डायरेक्टली जो क्वेश्चन यहाँ से बनता है वो ये बन जाता है कि इसके अंतिम शासक कौन थे? तो राजा हितेंद्र सेन जो था वो इसके अंतिम शासक थे। आपने ध्यान रखना है जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस टाइम क्यों उस टाइम क्योंथल के शासक कौन थे? तो उस टाइम क्योंथल के शासक थे राणा संसार सेन। ये जो था वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, इसके लिए इनको राजा की उपाधि भी जो था वो दी गई थी। आपने ध्यान रखना है कि फिरोज शाह तुगलक के अधीन जो था ये क्योंथल रियासत कब आई थी? तो थर्टीन सेवेंटी नाइन में, थर्टीन सेवेंटी नाइन में ये रियासत जो था वो फिरोज शाह तुगलक के अधीन आ गई थी। प्रेजेंट टाइम में अगर हम इस रियासत के स्टेटस की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में ये रियासत शिमला शहर के अधीन जो है वो आती है, ये भी आप ध्यान रख लीजिए। और क्योंथल रियासत की राजधानी जो था वो जुंगा में हुआ करती थी। कहाँ पर? जुंगा में इसकी राजधानी हुआ करती थी। कैपिटल फर्स्ट राजा लास्ट राजा अठारह सौ सत्तावन के दौरान राजा, इसकी कैपिट इसकी कैपिटल और जो भी क्वेश्चन मैंने बताए खासकर फिरोज शाह तुगलक का, ये सारे क्वेश्चन आपने ध्यान रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं वन थर्टी वन में the new year festival in upper Kinnaur is called as. बोलते हैं ऊपरी किन्नौर में नव वर्ष का जो त्यौहार होता है उसको क्या कहा जाता है? तो ऊपरी किन्नौर जो होता है, अपर किन्नौर जो है, उसमें नव वर्ष के त्यौहार को जो है वो लोसर कहा जाता है। लोसर फेस्टिवल है ये आपका, ऑप्शन सी सही आंसर है। अब आपने ध्यान रखना है कि लोसर फेस्टिवल लाहौल के साथ साथ किन्नौर में भी मनाया जाता है और लाहौल इन दोनों में मनाया जाता है। आपने ये ध्यान रखना है कि ये जो लोसर फेस्टिवल है ये बुद्धिस्ट के द्वारा मनाया जाने वाला फेस्टिवल है, फेस्टिवल है और न्यू ईयर फेस्टिवल है, ये ज़रूर ध्यान रखिए। किन्नौर के कुछ फेस्टिवल की बात करें तो छतरैल त्यौहार जो है वो किन्नौर में मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। कि किन्नौर में जो है वो दखरैनी त्यौहार भी जो है वो मनाया जाता है और उख्यांग फेस्टिवल भी जो है वो किन्नौर में मनाया जाता है। एक तोशिम फेस्टिवल है, तोशिम फेस्टिवल जो है वो किन्नौर में अविवाहित पुरुषों द्वारा जो है वो मनाया जाता है, ये आप ध्यान रखिए। तो ये किन्नौर के कुछ फेस्टिवल हो गए, तोशिम हो गया, उख्यांग हो गया, दखरैनी हो गया, छतरैल हो गया, ये फेस्टिवल आप ध्यान रखिए। किन्नौर में जो मैरिज के टाइप हैं उनके बारे में क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाए तो किन्नौर में जो है एक जनेटांग जो है ये मैरिज का टाइप है। किन्नौर में दमचल सीस जो है मैरिज का टाइप है। किन्नौर में जूसिस जो है ये मैरिज का टाइप है। दम जूसिस जो है ये लव मैरिज का टाइप है। किन्नौर में जो है जो ज़बरदस्ती मैरिज की जाती है, जबरन विवाह जो किया जाता है उसको दरोज़ कहते हैं, दबदब भी कहा जाता है उसको और हचीस भी उसको कहा जाता है, ये आप ध्यान रखिए। और ये जो जनेटांग किन्नौर में होता है, जनेटांग जो है वो बड़ा ही व्यवस्थित टाइप का व्यवहार है, आप अरेंज मैरिज इसको कह सकते हैं, तो ये ध्यान रखिए। किन्नौर के मैरिज के टाइप हो गए।
और किन्नौर में कुछ डेथ सेरेमनीज जो होती हैं, जैसे कि किन्नौर में मृत्यु के उपरांत जो है वो सबों को डुवंत भी कहा जाता है, फुकंत भी कहा जाता है, भगंत भी कहा जाता है। ये प्रथा प्रचलित है, डुवंत, फुकंत और भगंत, ये ध्यान रखना है आपने। और किन्नौर में अभी इलेक्शन भी है तो किन्नौर से एक ही जो है वो विधानसभा की सीट आती है, ये भी ध्यान रख लीजिए। सबसे कम किन्नौर और लाहौल स्पीति में है, एक एक विधानसभा की सीट्स हैं यहाँ पर। आगे बोलते हैं Sippi fair in Himachal Pradesh held in praise of. तो सिप्पी मेला लगता कहाँ पर है, आपने अक्सर ये पढ़ा है। बोलते हैं कि सिप्पी मेला जो लगता है ये किसकी जो है वो स्तुति में लगता है, किसकी स्तुति में जो है ये सिप्पी मेला लगता है। तो आपने ध्यान रखना है कि ये सिप्पी मेला जो है भगवान शिव की स्तुति में लगता है। ऑप्शन ए सही आंसर है। और ये सिप्पी मेला लगता कहाँ पर है, ये मशोबरा में लगता है। मशोबरा डिस्ट्रिक्ट शिमला में सिप्पी मेला होता है। और ये सिप्पी मेला जो है वो मई महीने में मनाया जाता है। मशोबरा में ये मेला मई महीने में मनाया जाता है। अच्छा, कुछ मेले हम मैं अगर आपको बताऊं तो सारी मेला अर्की में लगता है, त्रिलोकपुर मेला जो है वो त्रिलोकपुर में ही लगता है। एक बुफेलो मेला होता है जो कुफरी में लगता है, मशोबरा में लगता है बुफेलो मेला। हालदा फेस्टिवल जो है ये लाहौल स्पीति में लगता है। और बाबा बालकनाथ मेला डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर के देवसिद्ध में जो है वो लगता है। बुढ़ी दिवाली फेस्टिवल और बुंडा फेस्टिवल, ये दोनों फेस्टिवल निरमंड में होते हैं, निरमंड डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है, ये आप ध्यान रखिए। और बाबा वड़बाग सिंह मेला जो है वो डिस्ट्रिक्ट ऊना के मैडी में लगता है। ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो बेसिक बेसिक क्वेश्चन हैं, थोड़े रिवाइज करते रहना चाहिए। तो एक रिवीजन आपका हो गया। आगे क्वेश्चन में बोलते हैं 134 नंबर क्वेश्चन में बोलते हैं who introduce the cultivation of potato in Shimla hills in 1823। बोलते हैं कि शिमला हिल्स, शिमला की जो पहाड़ियाँ थी यहाँ पर पोटैटो की कल्टीवेशन जो था वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी, कौन से 1823 में। तो आपने ध्यान रखना है कि मेजर कैनेडी के द्वारा जो था वो स्टार्ट की गई थी। तो ये दो चीज़ें आप ध्यान रखिए पहले तो कि एक तो 1823 में स्टार्ट की गई थी, दूसरा मैनेजर मेजर कैनेडी ने जो था ये स्टार्ट की थी। पोटैटो के बारे में मैं कुछ रिसेंट अगर आपको बताऊं, देखो पोटैटो प्रोडक्शन जो हिमाचल प्रदेश में हुई है 2020-21 में, 2020-21 में यहाँ पर कितनी हुई है 1.6 लाख मैट्रिक टन, 1.96 लाख मैट्रिक टन जो है ये पोटैटो प्रोडक्शन यहाँ पर हुई है, ये ध्यान रखना है 2020-21 का। और 2019-20 में कितनी हुई थी, वो हुई थी 1.97 लाख मैट्रिक टन। ये क्वेश्चन पूछा गया था एच एस में, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इस क्वेश्चन को लेकर थोड़ी गड़बड़ी भी है, तो आपने ये दो चीज़ें ज़रूर ध्यान रखनी है कि पोटैटो की कल्टीवेशन कितनी है 2020-21 में और 2019-20 में जो था वो कितनी थी। दोनों ज़रूरी डेटा है आपके पास दिए गए। और मेजर कैनेडी की ही बात की जाए तो 1830 में मैनेजर मेजर कैनेडी ने जो था वो शिमला शहर के लिए क्योंथल के राजा से कुछ इलाके लिए थे जिनमें फागली, बेमलोई, कनलोग, खलीनी और भी बारह गाँव आते हैं। और महाराजा पटियाला से जो था वो कैंथू, चेयोल, चेयोग और बधोग जो था ये गांव लिए गए थे। और यहीं से जो था वो शिमला का उन्होंने क्या किया था, नींव रखी थी। ये आप कहन जरूर ध्यान रखना है कि 1830 में मेजर मेजर कैनेडी ने जो था वो शिमला शहर के लिए क्योंथल और महाराजा पटियाला से जो था वो गांव लिए थे। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और मेजर कैनेडी ने आलू की खेती 1823 में स्टार्ट की, ये भी ज़रूर ध्यान रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से इतना ही काफ़ी है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर बोलते हैं Billing in Himachal Pradesh is famous for. तो बिलिंग तो आपको पता है कि हैंग ग्लाइडिंग के लिए फेमस है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब बिलिंग जो है वो हैंग ग्लाइडिंग, पैराग्लाइडिंग आप कह लीजिए, इसके लिए जो है वो फेमस है। अगर आप बिलिंग की ही बात करेंगे स्पेसिफिक रूप के से कि ये पैराग्लाइडिंग के लिए कैसे विकसित हुआ, कब विकसित हुआ, तो आपने ध्यान रखना है कि बीड बिलिंग जो है वो पैराग्लाइडिंग के लिए सबसे पहली बार इसकी पहचान की गई थी। दिल्ली से एक नवयुवती थी जिसका नाम था कुमारी दीपक महाजन। कुमारी दीपक महाजन ने 1978 में जो था वो इस स्थान की खोज की थी पैराग्लाइडिंग के लिए। ये पैराग्लाइडिंग के लिए श्रेष्ठ है। और 1984 में बिलिंग को जो था वो एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान भी जो था वो मिली थी, जब व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्तर पर जो था यहाँ पर एक प्रतियोगिता जो था वो करवाई गई थी। और 2002 में जो था वो राज्य सरकार, इनके स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो था वो इस साहसिक प्रतियोगिता को आगे बढ़ाने के लिए जो था वो प्री वर्ल्ड कप जो था वो शुरू किया गया था पैराग्लाइडिंग के लिए। ये भी आपने ध्यान रखना है। तो ये बेसिक बेसिक हो गया जो बिलिंग पैराग्लाइडिंग साइट है उसके बारे में। ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ती है, ये भी ये तो आपको पता ही होगा, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ये पड़ती है। और भी हिमाचल प्रदेश में ऐसी पैराग्लाइडिंग की साइट्स हैं। तो आपने कमेंट करके बताना है कि डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में जो है वो कौन सी पैराग्लाइडिंग की साइट है। डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में पैराग्लाइडिंग साइट आपको बतानी है, ये कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए। तो अभी देखो हम वीडियो के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है वो देख लेते हैं, क्योंकि लास्ट में जो हम करंट अफेयर रिवाइज कर रहे हैं वहाँ से काफ़ी हेल्प जो है वो रिवीजन में भी मिल रही है और वहाँ से काफ़ी कुछ नया जानने को भी जो है वो मिल रहा है। ये फीडबैक हमें मिली है। तो एक चलाई गई है श्रेष्ठ स्कीम। श्रेष्ठ स्कीम जो है वो चलाई गई है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा चलाई गई है, तो ये ministry of empower ministry of social justice and empowerment के द्वारा चलाई गई है। Ministry of social justice and empowerment ने ये श्रेष्ठ स्कीम चलाई है और इसमें रेजिडेंशियल एजुकेशन फॉर स्टूडेंट्स, यानी कि स्टूडेंट्स को जो है जो पढ़ाई में बच्चे बच्चे अच्छे हैं उनको रेजिडेंशियल एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी रहने के लिए भी, और एजुकेशन भी जो है वो होगी नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास तक की होगी और शेड्यूल कास्ट के बच्चों के लिए ये होगी। ये आपने ध्यान रखना है। और इसके अलावा आपने एक बात और एक और क्वेश्चन ध्यान रखना है कि नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये जो नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये इनॉग्रेट किया गया है कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में ये इनॉग्रेट किया गया है। ये जून महीने के करंट अफेयर हम डिस्कस कर रहे हैं।
और अगला क्वेश्चन आपने ध्यान रखना है कि यूनाइटेड नेशन की जो ओशन कॉन्फ्रेंस हुई 2022 में, वो कहाँ पर हुई? ये जो यूनाइटेड नेशन ओशन कॉन्फ्रेंस हुई, ये कॉन्फ्रेंस जो था वो ऑर्गेनाइज की गई लिस्बन में। लिस्बन पोर्टुगल में जो है ये जो था वो पुर्तगाल लिस्बन में जो था ये ऑर्गेनाइज की गई, ये ध्यान रखिएगा। और अगला क्वेश्चन आप ध्यान रखिए कि वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 निकाला गया है। ये इस इंडेक्स में जो है वो इंडिया का रैंक रहा है थर्टी सेवन्थ, थर्टी सेवन्थ जो है वो इंडिया का रैंक रहा है इसमें। और ये रैंक जो है वो आईएमडी के द्वारा निकाला गया है। आईएमडी का पूरा नाम है इंस्टीट्यूशन फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट। तो institution for institute for management development के द्वारा ये रैंक वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स निकाला गया है। थर्टी सेवन्थ इंडिया का रैंक है इसमें। और TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपना TELEGRAM ओपन कीजिए, वहाँ से इस तरह से सर्च कीजिए at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर तेईस चौ-, तेईस हज़ार से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.